अगर पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किए तो क्या होगा? दोस्तों पहले पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक बिल्कुल फ्री में किया जा रहा था, मगर बीच में 500 रुपये का चार्ज लग रहा था। अब तो 500 रुपये के दूर की बात है, अब 1000 रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा अगर आप अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक करने जाते हैं तो। दोस्तों सरकार ने बहुत ही बड़ा फैसला लिया है कि अगर आप पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करते हैं तो आपको 1000 रुपया चार्ज देना पड़ेगा। और 1000 रुपया कब तक देना चार्ज पड़ेगा वो आपको पता नहीं, क्योंकि इसका है जो प्राइस बढ़ने वाला है, कुछ दिन बाद आपको 1000 से भी ज़्यादा रुपया देना पड़ सकता है। आपके दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल आता होगा कि हम पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक नहीं किए तो होगा क्या। एक दोस्तों पहले पता कर लेते हैं कि सरकार हमसे पैन कार्ड को आधार कार्ड लिंक क्यों करवा रहा है, क्या ज़रूरी है। तो दोस्तों बता दें कि जो अभी नया पैन कार्ड जो लोग बना रहे हैं इसमें आधार कार्ड पैन कार्ड को लिंक करने का झंझट नहीं है। जो बहुत पहले बनाए थे पैन कार्ड वो आधार कार्ड से नहीं बनाए थे, वो वोटर ID card या कोई और भी डॉक्यूमेंट से बनाए थे। तो उन लोगों का पैन कार्ड में है जो आधार कार्ड लिंक नहीं है। तो इससे हो रहा है दोस्तों कि वो व्यक्ति अभी चाहे तो आधार कार्ड से एक और पैन कार्ड बना सकता है और 2-3 पैन कार्ड वो बना लेगा। मतलब सरकार ये नहीं चाहती है कि 2 पैन कार्ड बनाए और एक पैन कार्ड से वो 5 लाख लोन उठा ले, एक पैन कार्ड से 5 लाख रुपया लोन उठा ले। तो दोस्तों इसलिए सरकार ने जारी किया है कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक किया जाए। अगर लिंक होने के बाद कोई बंदा चाहेगा कि दूसरा हम पैन कार्ड बना लें तो उसका पैन कार्ड नहीं बनेगा, एक बंदे का एक ही पैन कार्ड बनेगा। इसलिए सरकार ने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने को बोला है। तो अब जान लेते हैं कि अगर हम पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं की तो होगा क्या। तो दोस्तों पहले बता देते हैं कि अगर आप पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक नहीं करेंगे तो आपका बड़ा बड़ा काम में समस्या आ सकता है। जैसे कि आपका बैंकिंग का काम होगा या आप पैसे उससे निकालने जाते हैं या फिर आप कोई बड़ा बिजनेस है आपका, फिर आप इनकम टैक्स जहां पर फिल करते हैं वहां पर आपको डबल टैक्स लग सकता है। जैसे एग्जांपल में आपको बता देते हैं कि आप 50,000 से ज़्यादा बैंक में पैसा निकालने जाते हैं तो आपका बैंक वाला बोलेगा कि आप पैन कार्ड लेकर आइए। आप पैन कार्ड लेके जाइएंगे तो वहाँ पर बोलेगा कि आपका पैन कार्ड में आधार कार्ड लिंक नहीं है, तो आप जाइए पहले पैन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करा के आइए। तो आप यहाँ पर तुरंत तो आपको लिंक करवाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि अभी 1000 रुपये चार्ज लग रहा है, आने वाला दिन में शायद 2000 5000 भी चार्ज लगेगा, क्योंकि चार्ज इसका बढ़ने वाला है। तो आप भी अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करा लीजिए।